चलिए दोस्तों, तो हम बात करते हैं जीएस पेपर फाइव यानी कि इकोनॉमिक्स की, जिसमें बहुत से स्टूडेंट्स को बहुत सी प्रॉब्लम होती है। तो दोस्त, इसमें पाँच सेक्शन रहेगा। पहला सेक्शन ऑब्जेक्टिव रहेगा, बीस क्वेश्चन रहेंगे, फोर्टी मार्क्स। क्वेश्चन थोड़े टफ होते हैं, नीचे डिस्क्रिप्शन में बहुत से इकोनॉमिक्स क्वेश्चन कराए गए हैं, उसको देख लीजिए, बहुत बेनिफिट होगा। साथ ही साथ जो है आपको बाकी टू थ्री फोर फाइव में जो है दो दो क्वेश्चन दिए रहेंगे, आपको उसमें से एक एक करना है, क्योंकि टोटल जो है टू हंड्रेड का है, फोर्टी तो इधर आपका ऑब्जेक्टिव हो गया, वन सिक्सटी जो है आपका डिस्क्रिप्टिव हुआ, यानी कि लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन। तो अब हम बात कर लेते हैं कि कौन कौन से क्वेश्चन जो है उसका आने का बहुत ज्यादा चांसेस है। तो सबसे पहला क्वेश्चन जो काफी इंपॉर्टेंट है वो है सतत विकास लक्ष्य, कि एसडीजी गोल्स क्या होते हैं, भारत सरकार ने उनको पाने के लिए क्या कदम उठाए हैं और क्या चैलेंजेस है। ऐसा क्वेश्चन बन सकता है। एसडीजी गोल्स जो है आप जानते हैं दोस्तों कि एक जनवरी दो हज़ार सोलह को मतलब इंप्लीमेंट हुआ है और दो हज़ार तीस तक इसको अचीव करना है। इसमें टोटल सेवनटीन गोल्स हैं जिनको याद रखना काफी कठिन है, लेकिन हमने जो है एक मस्त वाली वीडियो बनाई है, आप डालिएगा यूट्यूब पे एसडीजी गोल्स, मेहनत होगी जीत होगी, आपको शॉर्ट ट्रिक मिल जाएगा कि एसडीजी वन जो है आप किस पे है, नो पॉवर्टी, गरीबी हटानी है। एसडीजी टू जो है जीरो हंगर, भुखमरी हटानी है। अब गरीबी हट गया, भुखमरी कम हो गई, तो उसके बाद क्या है थर्ड कि आपका जो है स्वास्थ्य अच्छा होगा, यानी कि हेल्थ को बेटर करना है, ये एसडीजी गोल नंबर थ्री है। फिर जो है आप स्वास्थ्य अच्छा हो गया तो आपको क्या करना है, अब आप पढ़ने लिखने के काबिल हो गए हैं, तो एसडीजी फोर जो है वो शिक्षा से संबंधित है। फिर एसडीजी फाइव जो है, जब आपको शिक्षा आएगी तो आपको समझ में आएगा कि जो मेल है और जो फीमेल है दोनों बराबर है, यानी कि जेंडर इक्विटी की बात होगी दोस्तों। तो ऐसे करके हमने आपको ट्रिक समझाया है और ये चीज आपको जो है बहुत जगह मदद करेगा, खासकर अगर आप स्टार्टिंग के जो एसडीजी गोल्स हैं उनको याद करते हैं तब। मान लीजिए क्वेश्चन पूछता है कि भारत में गरीबी और बेरोजगारी क्यों है या गरीबी और भूखमरी क्यों है, तो आप वहाँ पे जो है पॉवर्टी के साथ, गरीबी के साथ गोल को दिखा सकते हैं। या फिर आप कंक्लूजन में, ठीक है, आप बहुत जगह देख सकते हैं कि भारत सरकार ऐसा ऐसा करेगी तो जो है एसडीजी गोल नंबर वन और गोल नंबर टू को प्राप्त कर सकेगी। तो इसलिए दोस्तों ये रिक्वेस्ट रहेगी कि जो एसडीजी गोल्स हैं, खासकर जो स्टार्टिंग वाले हैं, उसको आप ध्यान में रखिए और अपने आंसर में उसका इस्तेमाल कीजिए। तो आपको जो है इसमें बताना है कि गोल्स क्या-क्या हैं, साथ ही साथ आपको ये भी बताना है कि भारत सरकार ने क्या कदम उठाए हैं। तो आप जानते हैं कि जो एसडीजी गोल्स है वो हर फील्ड को, हर डायमेंशन को टच करती है। तो जो भी भारत सरकार या तो आपका एजुकेशन में, हेल्थ में, एम्प्लॉयमेंट जनरेशन में, इस पे और उसके बाद और भी जो इनिशिएटिव्स ली हुई है उसको आपको बताना है। एक जबरदस्त लॉन्ग आंसर क्वेश्चन बनता है और काफी इंपॉर्टेंट है दोस्तों।
और दोस्तों आपने सुना होगा कि एक तीर से दो शिकार होता है, लेकिन एक तीर से तीन शिकार होता है क्योंकि तीन टॉपिक जो है उनका आपस में संबंध है। कौन कौन से? एक समावेशी विकास यानी कि इंक्लूसिव ग्रोथ, दूसरा आपका डीपीएसपी यानी कि राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत, और तीसरा जो है एसडीजी गोल्स। मतलब तीनों का आपस में संबंध है, क्योंकि देखिए इंक्लूसिव ग्रोथ क्या बोलता है, समावेशी विकास, कि हर तबके का विकास होना चाहिए, खासकर जो वर्ग काफी बैकवर्ड है, S C, S T, B C, women और चिल्ड्रन। एसडीजी गोल्स भी मतलब इनके विकास की बात करता है, और डीपीएसपी राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत में भी इन पे फोकस किया गया है। तो तीनों का आपस में गहरा संबंध है। तो पहला जो क्वेश्चन बनता है इकोनॉमिक्स में वो आपका एसडीजी गोल्स का है और भारत सरकार ने उसको अचीव करने के लिए क्या कदम उठाए हैं। दूसरा जो है कि भारत के विकास में, ठीक है, फॉरेन कैपिटल यानी कि विदेशी पूंजी का जो है वो क्या महत्व है, ये क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो आप जानते ही हैं कि एफडीआई हो गया, एफपीआई हो गया, और जो हम लोन लेते हैं, क्योंकि भारत के पास उतने संसाधन नहीं है ना, इंडिया is developing country, और टैक्स भी मात्र जो है चार से पांच परसेंट लोग ही पे करते हैं, ठीक है। तो इस वजह से उतना रिसोर्सेज नहीं है, रेवेन्यू उतना जनरेट होता नहीं है, तो इसके वजह से जो है हमको फॉरेन कैपिटल जो है, विदेशी पूंजी जो है वो जरूरत है। तो क्वेश्चन बनेगा कि वाई फॉरेन कैपिटल, विदेशी पूंजी जो है, या what role foreign capital can play in development of India, Bharat के विकास में विदेशी पूंजी जो है वो क्या रोल प्ले कर सकती है। तो आपको पहले बताना होगा कि जो है फॉरेन कैपिटल होता क्या है, उसकी जरूरत क्यों है, और कैसे उसके साथ जो है मतलब टेक्नोलॉजी भी आ रही है, उसके बाद इन्वेस्टमेंट भी हो रहा है, सारी चीजें आपको बतानी है, उसमें बाधक क्या है ये बताना है, भारत सरकार ने हाल फिलहाल में क्या बदलाव किया है ये भी आपको बताना है। तो ये दूसरा क्वेश्चन हमारा हो गया। और फॉरेन कैपिटल जो है इसका एक, एक पार्ट बनता है किसका, बैलेंस ऑफ पेमेंट का, भुगतान संतुलन का। तो ये भी काफी महत्वपूर्ण क्वेश्चन हो सकता है कि भारत में जो है भुगतान संतुलन का जो बैलेंस ऑफ पेमेंट का जो प्रॉब्लम है उसका समझाइए, उसके बारे में बताइए, और क्यों ऐसा रहता है कि जो इंडिया का जो है वो डेफिसिट चलता है, ठीक है। सत्रह साल के बाद पिछली बार ऐसा हुआ था कि करंट अकाउंट जो है वो सरप्लस में था। तो ये बैलेंस ऑफ पेमेंट का और जो फॉरेन कैपिटल का है, फॉरेन कैपिटल जो है it is a part of balance of payment, तो उसका एक हिस्सा है भुगतान संतुलन का। थोड़ा टफ है ये क्वेश्चन, लेकिन ये भी इंपॉर्टेंट है। तो एसडीजी हो गया, दूसरा हो गया आपका या तो फॉरेन कैपिटल पूछे या तो बैलेंस ऑफ पेमेंट पूछे, और दोनों का जो है मतलब मिलता जुलता चीज रहता है, ठीक है। ये दो क्वेश्चन देख लिया हमने। इसके अलावा जो है आप जानते ही हैं कि कोविड का जो है वो कितना इंपैक्ट पड़ा है विश्व पे भी, और इंडिया पे भी। तो ये आपको पढ़ना ही पढ़ना है दोस्तों, भले सिलेबस में नहीं दिया है, लेकिन जब हम लोग अपने आंसर में कोविड का इंपैक्ट दिखाएंगे कि विश्व पे क्या पड़ा, अगर ग्लोबलाइजेशन पे है तो विश्व वाला दिखाना होगा, क्योंकि एक टॉपिक जो है आपका वैश्वीकरण पे भी है, तो क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि क्या कोविड जो है वो ग्लोबलाइजेशन को रिवर्स कर दिया है, ठीक है, वैश्वीकरण को उल्टा कर दिया, जिसको स्लोबलाइजेशन भी नाम दिया गया है इंग्लिश में, ठीक है। और अगर ऐसा नहीं है तो फिर बताइए क्या पॉइंट्स है। या फिर कोविड में जो है अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय संगठन जो है क्या वो फेल हुए हैं, तो इस पे आपको जो है तैयार करना होगा। और कोविड का भारतीय अर्थव्यवस्था पे जो इंपैक्ट है वो भी आपको जानना होगा कि कोविड का जो है प्राइमरी सेक्टर पे, सेकेंडरी पे, टर्शरी पे क्या प्रभाव पड़ा। और आप जानते ही हैं कि सेकेंडरी टर्शरी पे बहुत बुरा प्रभाव पड़ा। जो भी बचा वो कौन बचा, एग्रीकल्चर। मतलब सत्रह सोलह साल नहीं, सोलह साल के बाद जो है जो प्राइमरी सेक्टर उसका कंट्रीब्यूशन जीडीपी में कितना रहा, ट्वेंटी परसेंट। और जो है पिछले फाइनेंशियल ईयर में थ्री पॉइंट सिक्स था, इस बार थ्री पॉइंट नाइन परसेंट ग्रोथ होने की उम्मीद है, ठीक है। तो प्राइमरी सेक्टर को छोड़ के बाकी सबको बहुत बुरी तरह से हिट किया, क्योंकि लॉकडाउन लग गया था। लॉकडाउन में जो है ट्रांसपोर्टेशन का मूवमेंट नहीं था, रॉ मटेरियल नहीं आना हो रहा था, कंपनीज को बहुत सारे जो एमएसएमई है वो शट डाउन हो गए थे। तो इसका आपको इंपैक्ट को जानना है और इसको ठीक करने के लिए, मतलब क्वेश्चन पूछेगा कि explain impact of Covid on Indian economy और साथ ही साथ what steps have been taken by Indian government, Bharat सरकार ने क्या कदम लिए। तो आपको बताना होगा आत्मनिर्भर भारत पैकेज के बारे में, प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना के बारे में। मतलब मान के चलिए कि आपको कम से कम तीस स्कीम याद करने हैं, जिसमें कि कम से कम सत्रह अठारह जो है सेंट्रल गवर्नमेंट स्कीम होने चाहिए। वो कृषि से संबंधित हो, फूड सिक्योरिटी से संबंधित हो, एजुकेशन से हो, आयुष्मान भारत हो गया आपका हेल्थ वाला, ये सब आपको जानना है, ठीक है। और दस बारह जो है आपको झारखंड सरकार के जो स्कीम जानने हैं, बिरसा हरित ग्राम योजना, नीलांबर पीताम्बर योजना, सुजलाम सुफलाम योजना, प्रधानमंत्री रोजगार सृजन योजना, तो ये सब चीजें दोस्तों आपको जाननी होंगी। ये काफी इंपॉर्टेंट है, आप, आप सर्च करेंगे तो आपको मिल जाएगा। और यहाँ पे आपको झारखंड का जो इकोनॉमिक सर्वे है वो भी काफी मदद करेगा, ठीक है। पहले वाला भी आप यूज कर सकते हैं, ऐसा नहीं कि जो रिसेंट आएगा वो, ठीक है, आप पहले वाला भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और उसमें जो तीन चार इंपॉर्टेंट चैप्टर हैं कृषि पे, इंडस्ट्री पे, और जो पहला चैप्टर है उसको आप देख लीजिए, आपको काफी मदद मिल जाएगी, ठीक है। तो कौन कौन सा टॉपिक हो गया, एक आपका एसडीजी का हो गया, एक आपका जो विदेशी पूंजी है वो क्यों जरूरी है, या फिर बैलेंस ऑफ पेमेंट वाला क्वेश्चन जो कि थोड़ा टफ है, ठीक है, क्योंकि वो कोर इकोनॉमिक्स है। आपका अगर मन नहीं है तो उसको छोड़ के कुछ और भी क्वेश्चन बताते हो आप कर लीजिएगा। तो एसडीजी हो गया, फॉरेन कैपिटल हो गया, और बाकी दोनों मिलता जुलता है। उसके बाद आप देख ही रहे हैं कि जो विनिवेश है, ठीक है, डिसइन्वेस्टमेंट, उसमें सरकार जो है नई नई नीतियां ला रही हैं। तो पूछ सकता है कि आप विनिवेश नीति से क्या समझते हैं और इसमें क्या बदलाव आया है, ठीक है, डिसइन्वेस्टमेंट ये भी काफी इंपॉर्टेंट है।
और जो है आपका एमएसएमई, ठीक है, एमएसएमई जो है यानी कि सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्योग, उसका जो है जुलाई 2020 में नया डेफिनेशन ही आया है। तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट कि एमएसएमई का भारतीय अर्थव्यवस्था में क्या सिग्निफिकेंस है, क्यों इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों एग्रीकल्चर के बाद जो एमएसएमई सेक्टर है वो दूसरा सबसे बड़ा रोजगार देता है। कितना? लगभग 12 करोड़ लोग जो है काम करते हैं। उसके बाद 6.3 करोड़ जो है एमएसएमई पूरे इंडिया में है और ये बहुत हार्डली हुआ, लाखों जो है ना, लाखों एमएसएमई बंद हो गए कोरोना में, पेंडेमिक और लॉकडाउन में, ठीक है। तो इंपॉर्टेंस क्या है, 12 करोड़ लोग जो है इसमें काम करते हैं। ये एक्सपोर्ट में जो है लगभग लगभग 50% कंट्रीब्यूशन करता है, कहीं 48 देता है, कहीं 49 देता है, लिख दीजिएगा कि 50% के आसपास करता है। जीडीपी में 31% है। तो सोचिए इतना इंपॉर्टेंस इसका है। लेकिन 2006 में पहली बार एमएसएमई को रिकॉग्नाइज किया गया। उसके बाद मैन्युफैक्चरिंग का अलग डेफिनेशन था और सर्विसेज का अलग था, तो काफी कंफ्यूजन होता था, लिमिट भी काफी लो था। उसको जुलाई 2020 में रीडिफाइन किया गया है। और फिर आपको पूछा कि इसका चैलेंजेस क्या है, कि जो एमएसएमई है वो उतना डेवलपमेंट क्यों नहीं कर पा रहा है, उतना रोजगार क्यों नहीं जनरेट कर पा रहा है, मतलब रोजगार तो कर रहा है लेकिन क्वालिटी वर्क क्यों नहीं दे पा रहा है। तो आपको बताना पड़ेगा फाइनेंस की कमी है, वित्त की कमी है। आपको बताना पड़ेगा उसका जो पेमेंट होता है वो लेट हो जाता है, उसके बाद स्किल वर्कफोर्स नहीं है, टेक्निकल अपग्रेडेशन नहीं है। ये सब कमियां हैं दोस्तों जो आपको सब हेडिंग में लिखना पड़ेगा। और केवल आंसर जानने से नहीं होगा, उसको प्रॉपर साफ तरीके से जो है प्रेजेंट करना भी बहुत बहुत जरूरी है। क्योंकि एग्जामिनर को मान लीजिए कि 100 कॉपी चेक करना है, आप ऐसा क्या अपने कॉपी में किए हैं कि अगर वो 100 में से 10 कॉपी पे ध्यान देता है तो वो आपकी कॉपी पे भी थोड़ा ज्यादा ध्यान दे। तो इस चीज को नोट करना है दोस्तों और अच्छे से प्रेजेंट करना है, ठीक है। तो एमएसएमई का सिग्निफिकेंस क्या है, चैलेंजेस क्या है, ये आपको बताने हैं। भारत सरकार इसके लिए क्या कदम उठाई है। तो आपको जो है देखिए, मैंने क्यों कहा कि आपको कोविड का इंपैक्ट जो है इंडियन इकोनॉमी पे जानना है, साथ ही साथ जो आत्मनिर्भर भारत के अंदर 5 कंपोनेंट है वो सब आपको बताने हैं। और एक प्रॉब्लम जो इंडिया के लिए बहुत बड़ी समस्या है वो है आपका आधारभूत संरचना का प्रॉब्लम, यानी कि इंफ्रास्ट्रक्चर का, चाहे रेल हो, चाहे रोड हो, चाहे पावर हो। इंडिया में 20% पॉपुलेशन अभी भी है जिसके पास बिजली नहीं है, और जब बिजली ही नहीं है तो इंटरनेट कहां से रहेगी। तो सरकार उसके लिए क्या चला रहा है, नेशनल इंफ्रास्ट्रक्चर पाइपलाइन। ये जो है 2019 से 25 तक चलेगा और 111 लाख करोड़ का जो है इसमें मतलब इन्वेस्टमेंट होना है। और सबसे ज्यादा पैसा कहां जाएगा, एनर्जी में। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बन सकता है कि एनआईपी में जो है किस सेक्टर को सबसे ज्यादा जो है रुपए आवंटन किया जाएगा, तो पावर सेक्टर को, ठीक है। तो ये आपको बताना है। और कोविड तो मैंने बता ही दिया, बहुत इंपॉर्टेंट है, उसका इंपैक्ट को देख लीजिएगा, पढ़ के रखना है और आंसर में पूछे चाहे नहीं पूछे। जैसे मान लीजिए कि पूछता है कि भाई आ, क्या कारण है गरीबी के और बेरोजगारी के इंडिया में, तो आप बाकी सब कारण तो लिखे ही कि इकोनॉमिक कारण जो है, पॉलिटिकल कारण जो है, सोशल कॉजेज जो है, वो सब तो आप डाले ही डालें, लेकिन उसमें आपको यह भी डालना है कि जो भी कारण है उसको और किसने बढ़ा दिया है, कोविड पेंडेमिक ने और लॉकडाउन ने। और अजीम प्रेमजी फाउंडेशन का यह मानना है कि कोविड पेंडेमिक और लॉकडाउन के चलते 23 करोड़ लोग जो हैं वापस से गरीबी में चले जाएंगे। और एक बात दोस्तों, झारखंड में गरीबी और भूखमरी पे एक बहुत जबरदस्त आंसर लिखा हूं, आप उसको देख सकते हैं, नीचे डिस्क्रिप्शन लिंक में दिया हुआ है, उसमें आपको काफी कुछ समझने को मिलेगा यारो कि कैसे जो है आंसर को प्रेजेंट करना है, बहुत प्यारे ढंग से जो है मैंने समझाया है, ठीक है। तो एसडीजी हो गया, फॉरेन कैपिटल हो गया, कोविड का इंपैक्ट हो गया, ग्लोबलाइजेशन जो है क्या वो ग्लोबलाइजेशन को बैक कर रहा है, एक धांसू क्वेश्चन बन सकता है कि कोविड क्या ग्लोबलाइजेशन को रिवर्स कर रहा है। उसके बाद कोविड का जो इंपैक्ट है इकोनॉमी पे, ठीक है। और देखिए ये बहुत लोग पूछते हैं कि क्या कोविड पेंडेमिक जो है ग्लोबलाइजेशन को रिवर्स कर रहा है, तो देखिए 1991 के बाद विश्व जो है वैश्वीकरण के चलते जो है एक मतलब गांव की तरह बन गया है। तो भले कुछ समय के लिए जो कंट्रीज अपने यहाँ इंपोर्ट लगा दें, बाहर से उतना व्यापार ना करें और वोकल फॉर लोकल करें, लेकिन अभी जो है आइसोलेशन में कोई भी कंट्री नहीं रह सकता। और हमने देखा ही कि चाइना के साथ हमारा इतना जो है टेंशन टेंशन नहीं बना, लेकिन उसकी और हमने जो है चाइना में प्रतिबंध भी लगा दिया, उसके बावजूद चाइना ही हमारा जो है लार्जेस्ट ट्रेडिंग पार्टनर रहा। तो इसीलिए इकोनॉमिक डिप्लोमेसी जो है आज के डेट में हर कुछ है, ठीक है। तो फिर कोविड जो है वो ग्लोबलाइजेशन को भले कुछ समय के लिए ऐसा लग रहा हो कि मतलब मतलब रोक दिया या रिवर्स कर दिया, लेकिन एक्चुअली में ऐसा ऐसा है नहीं। इसने ग्लोबलाइजेशन को एक नए तरीके से रीडिफाइन किया है। हमने देखा ना कि कोविड के सेकंड जब मतलब लहर जब चली थी तो चाइना जो हमारा इतना दुश्मन है उसी से हमने कितना सारा जो है हेल्प लिया, ठीक है। सब कंट्री आपस मिल के जो है यूएन के गावी में पार्टिसिपेट बने, वैक्सीन डेवलपमेंट में भारत ने भी जो है ना जाने कितने देशों को जो है मेडिसिन भेजा, वैक्सीन भेजा। तो इसलिए ये कहना गलत होगा। आप ये बोल सकते हैं कि जब कोविड स्टार्ट हुआ था तो शुरुआत के फेज में जो भी अंतर्राष्ट्रीय संगठन है, चाहे वो यूएन हो, चाहे वो WHO हो, चाहे आईएमएफ हो, चाहे वर्ल्ड बैंक हो, वो उतना कारगर साबित नहीं हुआ और जिस हिसाब से एक्शन लेना चाहिए था उस हिसाब से नहीं ले पाया। लेकिन फिर जैसे उसको मतलब अपनी गलती एहसास हुई तो फिर एक नए ढंग से जो है उसने स्टेप्स लिया था। तो कोविड ने जो है ग्लोबलाइजेशन को नए तरीके से रिडिफाइन किया है और साथ ही साथ जो लोकल इंडस्ट्रीज है उस पर भी फोकस मतलब बढ़ाया है दोस्तों।
फिर एमएसएमई की बात की, वो भी काफी इंपॉर्टेंट है। विनिवेश नीति जो है वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, उसको देखना ही देखना है। प्लस आप जो है मिनिमम सपोर्ट प्राइस जो है, न्यूनतम समर्थन मूल्य, ये काफी न्यूज में रहा है, तो क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि आप न्यूनतम समर्थन मूल्य से क्या समझते हैं और क्या चैलेंजेस इससे एसोसिएटेड है, क्या सरकार को इसको लीगल करना चाहिए, ठीक है, स्टैट्यूटरी बैकिंग देना चाहिए, ठीक है, तो उस पर भी क्वेश्चन बन सकता है। बाकी फार्म लॉस तो वापस हो चुका है, तो मुझे नहीं लगता है, और उसमें जो है गवर्नमेंट एकदम एडमेंट थी, तो मुझे नहीं लगता कि फार्म लॉस पे क्वेश्चन मतलब पूछा जाएगा, ठीक है। और इतना सारा चीज आप तैयार किए रहेंगे तो वो भी बन जाएगा। प्लस इन्फ्लेशन, महंगाई जो है एक बहुत इंपॉर्टेंट मुद्दा है, तो क्वेश्चन पूछ सकता है कि what are the important causes of inflation, महंगाई के मेन कारण क्या है। अब देखिए, अर्थव्यवस्था को चलाने के लिए दो चीजें होती हैं दोस्तों, क्या एक होता है आपका मौद्रिक नीति, मॉनेटरी पॉलिसी जो आरबीआई करता है, और एक होता है फिस्कल पॉलिसी जो मतलब सरकार करती है बजट के थ्रू। तो ये दोनों पर्सपेक्टिव आपको दिखाना होगा कि इन्फ्लेशन, और ये सिलेबस में भी लिखा है कि इन्फ्लेशन क्या है और क्या वित्तीय कदम और क्या मौद्रिक कदम, यानी क्या फिस्कल पॉलिसी और क्या मॉनेटरी पॉलिसी मतलब की जाए कि ये जो है ठीक हो जाए। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है इन्फ्लेशन वाला भी। कम से कम 10 क्वेश्चन जो है आपको करके जाना ही होगा। अगर आपको फॉरेन कैपिटल और बैलेंस ऑफ पेमेंट थोड़ा टफ लगता है तो ठीक है, उसको साइड कर दीजिए। आप जो है एक एमएसएमई हो गया कि एमएसएमई का सिग्निफिकेंस क्या है, भारत सरकार ने उसको ठीक करने के लिए क्या कदम उठाया, उसके क्या चैलेंजेस हैं, और जो भी क्वेश्चन डालिए कोशिश कीजिए कि जो आत्मनिर्भर भारत है या उसका जो मतलब कंपोनेंट है उसको आप मेंशन कर सके। तो आप एमएसएमई कर लीजिए, डिसइन्वेस्टमेंट कर लीजिए, ये दोनों क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। साथ ही साथ जो एसडीजी गोल्स है वो का मतलब वेरी इंपॉर्टेंट है, इन्फ्लेशन जो है ये काफी इंपॉर्टेंट है। उसके बाद झारखंड के कॉन्टेक्स्ट में बात करें, ठीक है, तो झारखंड के कॉन्टेक्स्ट में जो है आपको 3-4 चैप्टर झारखंड के इकोनॉमिक सर्वे से, अभी वाला नहीं भी देखेंगे कोई दिक्कत की बात नहीं है, आप पहले वाला का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो उसमें आप एग्रीकल्चर, इंडस्ट्री, ये सब जो है देख लीजिए, वो काफी मदद करेगी। प्लस एक जैसे आप जानते ही हैं ना कि झारखंड में जनजाति ज्यादा है, तो यहां पे 2-3 चीज है जो आपको मस्ट है जानना। उसमें से एक है ट्राइबल सब प्लान, जनजाति उप योजना, जिसका नाम ट्राइबल आ, मतलब शेड्यूल ट्राइब कंपोनेंट हो गया है अभी। तो ट्राइबल सब प्लान जो है ये पढ़ना बहुत इंपॉर्टेंट है कि ट्राइबल सब प्लान क्या है और मतलब जो है इसके वजह से क्या अचीवमेंट है, क्या चैलेंजेस है। दूसरा जो है फॉरेस्ट राइट एक्ट, यानी कि जंगल अधिकार अधिनियम, ये भी जो है वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है दोस्तों, क्योंकि झारखंड में जो है 26% पॉपुलेशन जो है वो ट्राइबल लोगों का है, तो उसके कॉन्टेक्स्ट में जाना जरूरी है।
और एक मुद्दा जो बहुत मतलब चर्चा में, क्योंकि सीएनटी एसपीटी में जो है बदलाव करने की कोशिश की गई थी, वो है आपका ट्राइबल लैंड एलिनेशन, ठीक है, यानी कि जो जनजाति का भूमि अलगाव वाला जो मैटर है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, और जो डेवलपमेंट इंड्यूस्ड डिस्प्लेसमेंट है वो उसका एक पार्ट है, है ना, कि ट्राइबल से नॉन ट्राइबल की जो ट्राइबल लैंड एलिनेशन है, जो जनजाति का जो जमीन अलगाव है, ये दो टाइप का होता है। एक होता है पर्सनल लेवल पे, ठीक है, कि हमको कोई ठग के जमीन ले लिया, ठीक है, या बहुत गरीबी था तो हम अपना जमीन बेच दिए, एक वो रीजन हुआ। और एक होता है इंस्टीट्यूशनल, यानी कि सरकार जो है वो इंडस्ट्री के लिए, रोड के लिए, रेलवे के लिए, डैम के लिए जमीन लेते, उसको बोलते हैं पब्लिक पर्पस। तो ये दो तरीका जो है होता है जो जनजाति है उसके जमीन का अलगाव का, जिसके चलते काफी प्रॉब्लम भी क्रिएट होता है। तो सरकार ने इसको ठीक करने के लिए, मतलब पहले तो आपको पूछेगा कि बताइए ट्राइबल लैंड एलिनेशन क्या है और सरकार ने इसको ठीक करने के लिए क्या कदम उठाए हैं। और दोस्तों हम स्टेट पीसीएस के एग्जाम दे तो रहे हैं, लेकिन आपको पता है कि कोई भी राज्य सरकार बिना केंद्र सरकार के मदद के जो है वो काम नहीं कर सकती। तो अगर कुछ भी पूछता है ना राज्य के कॉन्टेक्स्ट में, तो आपको कोशिश करना है कि वहां पे थोड़ा सेंट्रल गवर्नमेंट का भी जो है स्कीम्स को बताना है। इसलिए मैंने आपको कहा कि 30 स्कीम्स कम से कम 18 जो है आ, जो है सेंट्रल गवर्नमेंट का और 12 जो है आप स्टेट गवर्नमेंट का करिए और आपको वो मिल जाएगा। हमने पीटी में पढ़ा ही था अलग अलग स्कीम्स जो है एग्रीकल्चर से संबंधित, इंडस्ट्री से संबंधित, फूड सिक्योरिटी से संबंधित, वो सब आपको बताना है। झारखंड के कॉन्टेक्स्ट में जैसे हो गया बिरसा हरित ग्राम योजना, उसके बाद नीलांबर पीताम्बर हो गया, सुजलाम सुफलाम हो गया, उसके बाद गुरुजी किचन हो गया, पहाड़िया जो लोग हैं उनके लिए अलग से हॉस्पिटल, अलग से स्कूल चलता है, उसके बाद एकलव्य विद्यालय है, pre matric post matric scholarship चलता है, मुख्यमंत्री जो आपका प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना था उसका नाम मुख्यमंत्री फसल राहत योजना हो गया है। तो ये सब चीजें आपको देखनी होंगी, स्कीम्स ढूंढ ढूंढ के निकालना होगा। वैसे सेंट्रल गवर्नमेंट का जो है, जैसे आपका हेल्थ के लिए आयुष्मान भारत हो गया, नेशनल डिजिटल हेल्थ मिशन हो गया, उसके बाद पोषण अभियान हो गया, आ, उसके बाद शिक्षा की बात करें तो नई शिक्षा नीति तो आ ही है, मिड डे मील स्कीम हो गया, राइट टू एजुकेशन एक्ट है, वो सब का जिक्र करना है। एम्प्लॉयमेंट जनरेशन का बात करेंगे तो मनरेगा है, एनआरएलएम है, स्किल ट्रेनिंग में आपका संकल्प है। तो ये सब चीजें आपको बतानी है दोस्तों। और भारत सरकार जो डिजिटलाइजेशन इतने बड़े पैमाने पे कर रहा है वो सब चीज का जिक्र कीजिए। और तो अब क्रिप्टो करेंसी को भी परमिशन मिल गया है, आरबीआई भी नई डिजिटल करेंसी लाएगी, वो सब चीज को भी कहीं ना कहीं ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी को कि भाई भारत का जो प्रॉब्लम है वो कैसे ठीक हो सकता है जब भारत जो है नई तकनीक को अपनाएगा, artificial intelligence, blockchain technology, big data, internet of things, तो ये सब जो है दोस्तों आपको वे फॉरवर्ड कंक्लूजन सब में मतलब डालना होगा, ठीक है, तब जाके बात बनेगा।
तो उसके लिए थोड़ा कॉम्प्रिहेंसिव स्टडी करना होगा। इकोनॉमिक्स को जो है दो से तीन घंटे देने होंगे और स्पर्धा की जो बुक है वो काफी अच्छी है हिंदी में, और आप मिश्रा पूरी तो काफी मोटी हो जाएगी, इंटरनेट से ही जो है दृष्टि या आप बाकी सब चीजों से जो है देख लीजिए। टॉपिक मैंने आपको बता दिया है, टॉपिक का नाम डालिएगा आप, यूपीएससी लिखिएगा या फिर जेपीएससी लिखिए, कुछ भी वैसा लिखिएगा तो आपको मिल जाएगा, क्योंकि ये सब जो टॉपिक है एकदम हिट टॉपिक है हर एग्जाम के लिए। आपका यूपीएससी हो, जेपीएससी हो, बीपीएससी हो, हर एग्जाम के लिए टॉपिक्स काफी इंपॉर्टेंट है। तो ये सब टॉपिक्स दोस्तों आपको देखना है और तब आपको जो है काफी जो है बेनिफिट मिलेगा। और स्कीम्स डालना ही डालना है। जैसे हम बोले ना कि समोसा खाते हैं तो क्या सोचते हैं कि उसमें आलू तो होगा ही होगा, वैसे हर सब्जेक्ट का अपना फ्लेवर है। अगर आप इकोनॉमिक सर्वे का मतलब मतलब अगर आप इकोनॉमिक्स का आंसर लिख रहे हैं तो थोड़ा नीति आयोग का रिपोर्ट, थोड़ा इकोनॉमिक सर्वे का रिपोर्ट, वो आपको कोट करना ही करना है। और जब आप गूगल में या यूट्यूब में पढ़ेंगे ना ये टॉपिक को, मान लीजिए एमएसएमई पढ़े तो वहां पे दिया रहता है, ठीक है, परेशान नहीं होना है, वहां पे दिया हुआ रहता है, भले बुक में दिया हो चाहे नहीं दिया हो, लेकिन वहां पे आपको मिल जाएगा। इसलिए इकोनॉमिक्स का जो है सबसे अच्छा तरीका यही रहता है। और अभी तो समय जैसे कम है, नहीं तो जो टॉपर्स हैं वो योजना कुरुक्षेत्र भी बोलते हैं पढ़ने के लिए, लेकिन अभी तो टाइम यहाँ बहुत कम है, बीस दिन का समय है, नहीं तो वहां भी बहुत जबरदस्त जबरदस्त कंटेंट मिलता है। जो लोग टॉपर्स हैं वो लोग योजना मैगजीन, कुरुक्षेत्र मैगजीन का जो है काफी इस्तेमाल करते हैं, क्योंकि वहां पे पूरा डेटा और अलग अलग पर्सपेक्टिव दिया हुआ रहता है, ठीक है। तो ऐसे दोस्तों जो है तैयारी करनी है इकोनॉमिक्स की। थोड़ा वास्ट है, थोड़ा टफ है, लेकिन ठीक है। अरे सिचुएशन अगर टफ है तो आप उससे भी टफ है। जेपीएससी क्या सोचा कि 20 दिन के बाद अगर मेंस दे दिया तो जो नया स्टूडेंट है वो हिल जाएंगे, लेकिन जो नया स्टूडेंट है वो मैं झुकेगा नहीं साला, ठीक है। तो वही बात है यार कि अपने में कॉन्फिडेंस रखिए, अभी समय है। और जैसे मैंने बताया ना कि 80 तो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है, कोशिश कीजिए कि 60-65 मिनिमम क्वेश्चन मेरा सही हो जाए। प्लस अभी लैंग्वेज पे फोकस नहीं करना है नए स्टूडेंट्स को, फोकस पूरा कहाँ करना, फोकस करना है आपको समान ज्ञान पे, क्योंकि लैंग्वेज होगा 150 नंबर का और समान ज्ञान होगा 800 नंबर का दोस्तों, ठीक है। तो लैंग्वेज में खोरठा नागपुरी अगर आप नहीं बोलते हैं तो मत लीजिए, हिंदी इंग्लिश लीजिए ताकि आप 30 नंबर भी ला पाएंगे कॉम्प्रिहेंशन ग्रामर बना के। और बाकी आप लाइए ना 400 लाइए, आप 100-100 नंबर जो है कम से कम लाइए, या जो कैटेगरी में है एस सी एस टी में है तो वो जो है कम से कम 85 या 80 ऐसा कुछ नंबर लाइए, ठीक है। मैंने तो बताई है पिछला वीडियो में, उसको देखिए। और जो है बिल्कुल पैनिक मत होइए। पैनिक होने से जो है, जैसे कल हम लोग को जब पता चला तो पूरा दिमाग का जो है ना वो दही हो गया, कुछ समझ ही में नहीं आया था। लेकिन उसके बाद जब सो के उठे तो फिर हम यही सोचे कि यार ये एग्जाम जो है पहले महा आंदोलन के चलते, फिर कोविड ओमिक्रॉन के चलते, फिर एग्जाम पोस्टपोन होने के चलते डिस्टर्बेंस में ही रहा है, तो किसी का जो है पूरा तैयारी नहीं हो पाया है। और ये अभी जो और गुगली सबसे बड़ा सबसे बड़ा गुगली क्या रहा कि जो है तुरंत एग्जाम जो अनाउंस हो गया है, तो इसके चलते कम से कम 50 से 60 नंबर जो है वो कम होगा। पहले 470 480 सोच रहे थे, तो वो जो है मतलब घटेगा और वो आपका 430 के आसपास मतलब हो जाएगा। किसके लिए? Unreserved BC one, BC two, EWS के लिए। और हम 430 सोच रहे थे कैटेगरी वालों का, तो उनका घट के हो जाएगा वही 370 380 ऐसा रहेगा। तो इसीलिए, और आपने सुना ही है कि डर के आगे जीत है, ठीक है, डर के आगे जीत है। तो अभी समय है और इसको करना है दोस्तों, होगा थोड़ा प्रॉब्लम होगा लेकिन करना है। और झारखंड का जो भी कृषि संबंधित प्रोग्राम है, जो भी इंडस्ट्री संबंधित प्रोग्राम है, वो देख लेना है। और एक है कि झारखंड अपना नया इंडस्ट्रियल पॉलिसी लाया है, औद्योगिक नीति, तो वहां से भी क्वेश्चन एक बन सकता है कि बताइए झारखंड के औद्योगिक नीति के बारे में बताइए, क्या उसके फीचर्स है, और जो पहले वाले हैं उनको भी एक नजर देख लेना है। तो यही सब क्वेश्चन है दोस्तों जो मुझे लग रहा है कि काफी काफी इंपॉर्टेंट है और इसको करके जाना चाहिए। और इतना नॉलेज बेस रखेंगे ना तो उसके आधार पे अपने आप दूसरा क्वेश्चन भी अटेम्प्ट होगा यार, ठीक है।